दोस्तों आखिरकार फ्लिप कार्ड की बिग सेविंग डे सेल चुरू होने वाली है जो कि चलेगी 11 मार्स से लेकर 15 माय तक और इस सेल में आपको फोन्स के ओपर भारी भारी डिसकाउंट देखने को भी मिल जाएंगे और अगर आपके बास ICICI बैंक का क्रेडिट कार्ड है तब आपको अलग से 10% का इंसेंट डिसकाउंट भी देखने को मिलेगा और इस लिस्ट के अंदर हम सारे के सारे फोन्स 5G वाले लेकर आ रहे हैं ताकि आप फ्यूचर प्रूफ भी रह सको 4G का तो हमने कोई मजाकी नहीं गिया तो चले दोस्तों बिना किसी देरी के वीड डिस्प्ले दी गई है फोन के बैक में हमें 50 मेगा पिक्सल का ड्यूल कैमरा सेटप भी देखने को मिल जाता है यह फोन डायमन सिटी 700 प्रोसेसर के साथ में आता है यानि कि दोस्तों ट्रूली 5G फोन आपको इस रेंज में मिल जाएगा जो कि यह काफी बड़ी आडील है और इस लिश्ट में हमारा दूसरे नंबर पर आने आला फोन है Poco M4 Pro 5G जो कि आपको 11,999 रुबे में देखने को मिलेगा स्पैसिफिकेशन की बात करें तो फोन के अंदर हमें 6.6 इंचेज की Full HD Plus 90 Hz वाली डिस्प्ले दी गई है फोन के बैक में में Dual Camera का सेटप दिया गया 50 Megapixel का Main Camera, 8 Megapixel का Ultra Wide Camera और ये फोन Diamond City 810 5G प्रोसेसर के साथ में आते है जो कि 6 नानोमीटर टेकनोलजी पर बेज़द है बढ़िया कंटेंड वोचिंग और गेमिंग के साफ से ये फोन एक दम मस्त डील आप के लिए बन जाएगी अगर भाई एक Samsung लवा रहा है और आपको Samsung का ही फोन चाहिए तब आप यहाँ पर Samsung का F23 5G स्मार्टफोन ज़रूर से ले सकते हैं जिसकी प्राइजिंग सेल में आ रही है 12,999 पर स्पैसिफिकेशन के अगर मैं बात करूँ तो फोन के अंदर हमें 6.6 इंचिस की Full HD Plus वाली 120 Hz की डिस्प्ले दी गई है फोन के अंदर हम Snapdragon 750G का प्रोसेसर दिया गया है यानि कि है फोन ट्रूली 5G कनेक्टिविटी वाल है फोन के बैक में में ट्रिपल कैमरा का सैट अप दिया गया 50MP का में कैमरा और 8MP का अल्टर वाइट कैमरा दोस्तों सैमसंग लवर के साब से यह स्मार्टफोन आ भाई काफी यादा बढ़ दिया गया है यानि कि यह फोन भी ट्रूली 5G कनेक्टिविटी वाल है फोन के बैक में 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 ट्रिपल कैमरा का सैट अप दिया गया जिसमें हमारा में कैमरा 50MP का तो दोस्तों कंटेंड वोचिंग के हिसाफ से आप इस स्मार्टफोन को जरूर से बाइक कर सकते हैं और यह पर हमारा अगला फोन है Poco X4 Pro 5G स्मार्टफोन जिसकी प्राइजिंग आ रही है 14,999 पर और दोस्तों फोन के अंदर हमें 6.67 इंचेस की फुल HD प्लस AMOLED डिस्प्ले दी गई है जो कि 120Hz के रिफ्रेश रेट को स्पोर्ट करती है फोन के अंदर हमें Snapdragon 695 प्रोसेसर दिया गय बही ओवरॉल यह जो फोन है ना काफी ज्यादा value for money deal हमारे लिए बना रहे है क्योंकि हाँ पर content watching, gaming, camera setup सारी चीज़े आपको एक तोप of the line देखने को मिल जाएंगी और हमारा next phone है Moto G62 5G जिसकी pricing है 1599 रपे, specification की बात करें तो फोन के अंदर हमें 6.5 इंचिस की 120Hz वाली डिस्पले दी गई है, फोन में हमें stock Android का experience देखने को भी मिल जाता है फोन के अंदर हमें Snapdragon 695 का का काफी बड़िया chipset दिया गया जो कि आपको काफी मैदार gaming करवा देगा फोन के back में हमें triple camera का setup दिया गया जहाँ पर main camera 50 megapixel का और selfie camera की बात करें तो फोन के front में 16 megapixel का selfie camera देखने को मिल जाता है दोस्तों अगर आपको stock Android experience के हिसाब से एक truly 5G connectivity वाला smartphone लेना ना तब आप Moto G62 की तरफ जरूर से जा सकते हैं और यहाँ पर हमारा अगला phone है Infinix Note 12 Pro 5G smartphone जिसकी pricing आ रही है 16,249 रुपे specification की बात करें तो phone के अंदर हमें 6.7 inches की full HD plus वाली AMOLED 60 Hz की display दी गई है दोस्तों content watching के इसाब से display एकदम बढ़ी है क्योंकि हमें AMOLED panel मिल रहा है अच्छी बात है chipset की बात करें तो phone के अंदर हमें Dimensity 8105G chipset दिया गया है काफी बड़िया chipset है फोन के back में हमें triple camera का setup दिया गया है जो main camera 108 MP का और selfie lovers के लिए यहाँ पर phone के front में 16 MP का selfie camera भी दिया गया है अगर आपको content watching के इसाब से एक बड़िया smartphone लेना है truly 5G connectivity भी चाहिए तब आप यहाँ पर Infinix Note 12 Pro 5G के तरफ जरूर से जा सकते हैं और next phone है हमारा यहाँ पर Infinix 05G 2023 प्राइजिंग की बात करें तो phone का rate आ रहा है 16,249 रपे और specification के अगर हम बात करें तो phone के अंदर हमें 6.78 inches की full HD plus वाली 120 Hz की display दी गई है phone के अंदर हमें Dimensity 925G chipset दिया गया है जो की 6 nanometer technology पर based है दोस्तों काफी बड़िया chipset है gaming आपको एकदम मैदर वाली करवा देगा camera setup की बात करें तो phone के back में हमें triple camera का setup दिया गया जहाँ पर main camera है 50 megapixel का और selfie के लिए phone के front में हमें 16 megapixel का selfie camera भी दिया गया अगर आपको overall एक बड़िया smartphone चाहिए truly 5G connectivity चाहिए यह साथ ही अगर आप बड़िया वाली gaming भी करना चाहते हैं तब आप यहाँ पर इस phone की तरफ जरूर से जा सकते हैं और हमारा अगला phone है Moto G82 5G pricing की बात करें तो phone का rate आ रहा है 19,749 रुपे और अब बारी आती है दोस्तो specifications की तो phone के अंदर हमें 6.6 inches की full HD plus PO OLED डिस्पले दी गई है जो की 120 Hz के refresh rate को sport करती है phone के अंदर हमें stock Android का experience दिया गया Snapdragon 695 के साथ में आता है smartphone phone के back में triple camera का setup दिया गया जहांपर हमारा main camera 50 megapixel का और selfie lovers के लिए phone के front में हमें 16 megapixel का selfie camera देखने को मिल जाता है अगर आपको एकदम बढ़िया content watching के इसाफ से stock Android के experience के इसाफ से smartphone लेना है न भाई तब आप यहाँ पर Moto G82 5G की तरफ जरूर से जा सकते हैं और इस लिस्ट में हमारा आखरी phone है वीवो T1 Pro 5G smartphone जिसकी pricing आ रही है 19,999 रपे specification की बात करें तो phone के अंदर हमें 6.44 इंचेस की Full HD Plus AMOLED डिस्पे दी गई है जो की 90 Hz के refresh rate को spot करती है phone के अंदर हमें Snapdragon 778G 5G चिपसेट दिया गया जो की 6 nanometer technology पर based है दोस्तों काफी बढ़िया चिपसेट है काफी मैदार gaming आप इस चिपसेट के साथ में कर पाएंगे phone के back में हमें triple camera का setup दिया गया जहां पर main camera 64 megapixel का और selfie lovers के लिए phone के front में हमें 16 megapixel का selfie camera दिया गया है अगर आपका budget है बई 20,000 पर तक का उसमें आपको overall एकदम बढ़िया वाला smartphone लेना जिसमें fast charging का sport भी बढ़िया वाला display भी मस्त हो और chipset भी एकदम बढ़िया वाला definitely आप यहाँ पर Vivo T1 Pro 5G की तरफ जरूर से जा सकते हैं और दोस्तों सभी phones के link नीचे हमने description में दे दिये हैं आते जागर आप इन्हें बाइक कर सकते हैं खतम